तो Gareeb Scientist में आप सबका स्वागत है। आज हम जानेंगे ISRO के Space Station के बारे में। तो चलिए जानते हैं। तो ISRO ने इस साल एचएसएफ कॉन्फ्रेंस में अपना Space Station का कॉन्सेप्ट मॉडल दिखाया। तो आप देख ही सकते हैं इमेज में, ये मेरे को डॉक्टर सिद्धार्थ जो एमिटी यूनिवर्सिटी में प्रोफेसर है, उन्होंने भेजा। अब इसका नाम क्या होगा पता नहीं, Indian Space Station तो रख नहीं सकते क्योंकि आईएसएस हो जाएगा वो, तो शायद भारत Space Station हो। इसका सिंस हमें इमेजेस से ज़्यादा पता नहीं चल रहा है तो मैंने इसको थ्री मॉडल कर दिया है, तो आप थ्री मॉडल देख सकते हो। हम डिटेल में बात करेंगे, इसका वेट क्या है, ये लॉन्च कब होगा, कौन से ऑर्बिट में, कितने हाइट पे, ये सब बात करेंगे, कौन सा रॉकेट लॉन्च कर सकते हैं, ये सब बात करेंगे। पर उससे पहले आपके एक्सपेक्टेशन सेट कर लो आप। मैंने काफ़ी सारे अनफॉर्चुनेटली मिसलीडिंग वीडियोस देखे यूट्यूब के ऊपर, जो typical cringe Indian space videos, जो जिन्होंने इस स्पेस इंडियन स्पेस कम्युनिटी का नाम खराब करके रखा है। वो Space Station दिखा के, इंटरनेशनल Space Station दिखा के बात करते कि कैसे इंडिया का ऐसे Space Station होने वाला है। वैसा Space Station बनाने के लिए हज़ारों करोड़ का खर्चा हुआ था और काफ़ी सारे देशों ने मिलके बिल डाला था उसके ऊपर, पैसे डाले थे। ऐसा नहीं है कि ISRO नहीं बना सकता, ISRO बना सकता है, ऐसे क्यों नहीं बना सकता, पर पैसे लगते हैं वैसे उसके लिए बनाने के लिए। और जब फर्स्ट टाइम हम कुछ ऐसा बड़ा प्रोजेक्ट करते तो पहले सीखना इंपॉर्टेंट होता है छोटे स्केल पे और फिर बड़ा बनाना होता है। हम इसमें इंसान डालने वाले हैं Space Station के अंदर, काफ़ी सेंसिटिव होता है मैटर। मैगी बनाना जैसे नहीं है वो, किचन में गए पाँच मिनट के अंदर मैगी बन गई, वैसे नहीं होता है। अनफॉर्चुनेटली ऐसे वीडियोस एक्सपेक्टेशंस काफ़ी बढ़ा देते हैं लोगों में, और फिर जब नहीं दिखता है लोगों को जैसे एक्सपेक्ट किया था, तो फिर वो ISRO जैसे एजेंसीज जिनसे सब प्यार करते हैं उन्हें गाली देने लगते हैं अनफॉर्चुनेटली। तो बस बच के रहो ऐसे वीडियो से, रिपोर्ट करो। तो अभी हम आते हैं ISRO Space Station के ऊपर। तो आप देख सकते हो ये एक मॉड्यूलर स्टेशन है। मॉड्यूलर मतलब क्या? मॉड्यूलर मतलब पार्ट्स में लॉन्च होगा और फिर असेंबल होगा ऑर्बिट में। एक शॉट में ये पूरा ऑर्बिट रॉकेट में नहीं जा सकता। तो आप देख सकते हो दो सिमिलर पार्ट्स है और बीच में का एक पार्ट अलग है। आप मेरा गगनयान का पार्ट जरा इग्नोर करो क्योंकि वो थोड़ा प्रोग्रेस में मॉडलिंग चल रहा है उसका, वो इग्नोर करो। तो अब बात करते हैं एक एक पार्ट के ऊपर। तो बीच वाले पार्ट से स्टार्ट करते हैं। सिंस इसका कोई नाम नहीं है, हम इसे कोर मॉड्यूल बुलाएंगे सिंस वो बीच में है। आप देख सकते हो इसके ऊपर छह डॉकिंग पोर्ट्स है, तो ऑलरेडी हमारे पास मिनिमम छह डॉकिंग पोर्ट्स हो गए। ये हमारा कोर मॉड्यूल बनेगा जहां से Space Station असेंबल होना स्टार्ट होगा। सबसे पहले ये लॉन्च किया जाएगा। अब इसके लिए खुद का इसको कंट्रोल, इसका एवियोनिक्स, थोड़े से थोड़ा सा फ्यूल और थ्रस्टर्स लगेंगे ऑर्बिट में मेंटेन करने के लिए खुद को। उसके नीचे एक सस्पिशियस मॉड्यूल अटैच्ड है, येलो कलर का है, सिलेंडर काइंड ऑफ है। अब पता नहीं, हम स्पेकुलेट ही कर सकते हैं एग्जैक्टली क्या है। शायद ये एक इन्फ्लेटेबल हैबिटेट मॉड्यूल हो, पर हमें नहीं पता अगर ISRO इस पे काम कर रहा है। शायद ये एक स्टोरेज मॉड्यूल हो, बस स्टोर करने के लिए चीज़ है। तो ये स्पेकुलेशन के लिए ओपन है, आप भी बता सकते हो मेरे को कमेंट सेक्शन में आपको क्या लगता है ये है। तो ये हमारा कोर मॉड्यूल हुआ। इसमें फ्यूल और ये सब होना इंपॉर्टेंट है, जैसे मैंने आपको कहा कंट्रोल सिस्टम्स, क्योंकि ऑर्बिट में रखना है और फिर दूसरी चीजों को डॉक करना है इसके साथ, स्पेशली जब फर्स्ट टाइम लॉन्च कर रहा है। डॉकिंग के बारे में आगे बात करेंगे। अगला मॉड्यूल है ये हैबिटेट मॉड्यूल। अब हैबिटेट मॉड्यूल में इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि इसके अंदर लोग रहने वाले हैं। तो आप डायरेक्टली देख सकते हो ये एक बड़ा सिलेंडर सा है, आगे जाके कर्व होता है जैसे वो कोर मॉड्यूल के पास आता है। इस मॉड्यूल के पीछे एक डॉकिंग पोर्ट है जहां पे गगनयान वगैरह डॉक होगा, जैसे आपने स्टार्टिंग में देखा। इसके ऊपर दो बड़े सोलर पैनल्स है जो इसे पावर प्रोड्यूस करने में हेल्प करेंगे पूरे स्टेशन के लिए, और इसमें भी खुद का थोड़ा फ्यूल होना इंपॉर्टेंट है कंट्रोल सिस्टम्स के अलावा। और चार व्हाइट शीट्स देख सकते हो आप या व्हाइट चीजें देख सकते हो सोलर पैनल की तरह, वो रेडिएटर्स है। अब रेडिएटर्स क्यों? Space Station जब होगा स्पेस में तो एक साइड बहुत सारा धूप होगा उसके ऊपर, मतलब बहुत गर्म होगा वो साइड, और दूसरे साइड अंधेरा होगा, डार्कनेस होगी, तो बहुत ठंडा होगा। तो Space Station का टेम्परेचर मेंटेन करने के लिए रेडिएटर्स इंपॉर्टेंट है, तो ये बहुत क्रिटिकल काम करते हैं। ये टेक्नोलॉजी ISRO सीख लेगी, जानते भी होगी। और प्लस गगनयान के जो सर्विस मॉड्यूल है, जो पीछे गगनयान के चार सोलर पैनल लगे हैं, वो सोलर पैनल के पीछे भी रेडिएटर्स होंगे गगनयान के लिए, ठंडा करने के लिए उनके इंस्ट्रूमेंट। तो ये रहा रेडिएटर्स का पार्ट। अब इसे भी सेपरेटली लॉन्च करना पड़ेगा, इसके अंदर खुद का फ्यूल होना पड़ेगा इसके लिए, ताकि वो डॉक कर सके। अब डॉकिंग कैसे प्रैक्टिस करेगी ISRO? तो पहले तो ये कोर मॉड्यूल लॉन्च होगा, फिर ये मॉड्यूल लॉन्च करेंगे हैबिटेट, और फिर उसका कॉपी सेकंड वाला, और ये ऑटोनॉमसली आके इसके साथ डॉक करेगा। डॉक मतलब खुद को अटैच करेगा इससे। तो इसके प्रैक्टिस के लिए ISRO एक इससे पहले एक्सपेरिमेंट करने वाला है जिसका नाम है स्पेडेक्स, यानी स्पेस डॉकिंग एक्सपेरिमेंट, जहां वो दो छोटे सैटेलाइट्स भेजेगा पीएसएलवी के ऊपर और उन्हें ऑटोनॉमसली डॉक करने लगेगा स्पेस में। तो अब मैं होप करता हूँ कि ये इंटरनेशनल डॉकिंग एडाप्टर्स हो, क्योंकि अगर आगे जाके हमें space station, international space station के साथ भी डॉक करना है इसे, या कोई और व्हीकल के साथ इंटरनेशनल, तो हम वो कर सकते हैं। सेम फॉर गगनयान, मैं होप कर रहा हूँ कि इंटरनेशनल डॉकिंग एडाप्टर हो। तो ये हुआ हमारा बेसिक Space Station का कॉन्सेप्ट, काफ़ी अच्छा है। ये करीब दो से चार लोगों को हैबिटेट में रख सकता है, आपने होल्ड कर सकता है करीब बीस दिनों के लिए। इसके बाद क्या पता नहीं, क्योंकि इसमें फ्यूल रहना पड़ेगा अगर, क्योंकि ये इतना हैवी है और जिस ऑर्बिट में जा रहा है ये करीब 400 किलोमीटर ऑर्बिट में जाने वाला है, और वो भी एक इंक्लिनेशन पे, मतलब थोड़ा इंक्लाइंड होगा वो, तो कुछ दिनों बाद अपने आप डी ऑर्बिट हो जाएगा। तो इसके साथ इसको फ्यूल भी मेंटेन करना पड़ेगा अगर ऑर्बिट में रहना है तो, वरना वापस क्रैशिंग अर्थ पे आ जाएगा। तो ये इसका वेट क्या है? इसका वेट करीब ट्वेंटी टन्स बोला जा रहा है, तो अराउंड टेन टन्स पर हैबिटेट मॉड्यूल ऐसे कहा जा रहा है, पर ये डिज़ाइन चेंज हो सकता है। launch date बताता हूँ आपको, तो उससे पहले रॉकेट डिस्कस करते हैं। तो सिंस टेन टन्स है ये और लोअर अर्थ ऑर्बिट में जा रहा है, technically G S L V mark three launch कर सकता है इसे, हमारा करंट रॉकेट ही। पर जब ये लॉन्च होने वाला है तो शायद हमारे पास H L V ready हो, हैवी लॉन्च व्हीकल, तो शायद एच एल वी इसे लॉन्च करें। अगर आपको एच एल वी के बारे में जानना है तो आई बटन में एक वीडियो आ जाएगा। एक ISRO scientist, सीनियर साइंटिस्ट ने रिसेंटली काफी सारे रिवील की डिटेल्स। तो ये दो हज़ार तीस के आसपास लॉन्च करने की प्लानिंग है। काफी अच्छा लग रहा है स्टेशन, मतलब बीच में ही चार डॉकिंग आपके रहेंगे, प्लस एक हैबिटेट के ऊपर पीछे भी रहेंगे डॉकिंग एडाप्टर्स, तो काफी सारे डॉकिंग एरियाज है, उसको बड़ा कर सकते हैं स्टेशन को आगे जाके। तो दो हज़ार तीस में क्या हो सकता है, देखो डिपेंड करता है। गगनयान होगा पहला लॉन्च, उसके बाद गवर्नमेंट सीरियस होगी इसके बारे में, उसके बाद पैसा अलॉट होगा इसको। अभी भी हुआ रहेगा थोड़ा थोड़ा, मे बी हमें नहीं पता, जब बजट आएगा तो ये पता चलेगा। पर प्रॉब्लम ये है कि जब हम अपना Space Station बना रहे होंगे या प्लानिंग या फाइनल स्टेजेस में होंगे, तब पूरी दुनिया चांद के ऊपर होगी इंसानों के साथ। नासा शायद तभी तक लैंड कर दे और मून बेस का कंस्ट्रक्शन भी स्टार्ट कर ले, चाइना भी शायद तभी चांद के ऊपर लैंड करे इंसानों को लेके। पर ISRO ऐसी है कि ISRO कंपटीशन में नहीं पड़ती। चाइना ने किया इसलिए ISRO नहीं करने वाला, ISRO वही करेगा जो उसके बेस्ट इंटरेस्ट में, जो वो अपने रिसोर्सेज में कर सकता है। शायद ये Space Station बने ही ना, शायद हम नासा का आर्टेमिस प्रोग्राम ज्वाइन करें और नासा के साथ हम चांद पे हो।
चाइना से पहले। तो बोल नहीं सकते दस साल है, काफ़ी सारा टाइम है। तब तक ये एंजॉय करो ये वीडियो, शेयर करो ये वीडियो। ज्ञान की गरीबी सबसे बड़ी। जय हिंद, जय भारत। इस वीडियो के प्रोड्यूसर्स थे कार्तिकेय देवाल, वुटला चैतन्य, जयम शर्मा, हरजिंदर सिद्धू, रोहित सुवर्णा, हरमन संगा, नारायण प्रसाद, सुमित राउंडाले, हिमांशु शंकर, गौरव बजाज, मार्क सेवन, गगनदीप भाटिया, संदीप रामकृष्णन, वीव, वैभव त्रिवेदी, भैरव हजारिका, सचिन यादव और कुछ भी मेहता।